सो हेलो गाई स मेरा नाम है अरुईन और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं firebolt के एक और ने smartwatch के बारे में जोगी है firebolt cobra तो दोस्तों जो भी लोग इस smartwatch को ख़रने के बारे में सोच रहे हो इस smartwatch के release का इंतजार कर रहे हो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है यार क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में आपको कुछ ऐसी चीजें बताने वाला हूँ जिसे जानकर कि सायद आपको लगे कि आपको यह smart watch को नहीं खरना चाहिए या फिर आपके पैसे ही वरवाद हो सकते हैं आपको पस्तावा भी हो सकता है चलिए वीडियो को श्टार्ट करते हैं सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे इस smart watch के कुछ features की तो यहाँ पर हमें जो 1.78 इंचेस का AMOLED डिस्प्ले दिखने को मिल जाता है साथ दोस्तों यहाँ पर हमें 368 इंटो 448 का resolutions भी दिखने को मिल जाएगा बात करें दोस्तों इसके brightness की तो यहाँ पर हमें जो 500 का neat brightness दिखने को मिल जाता है साथ यहाँ पर हमें 68 का refresh rate भी दिखने को मिल जाएगा आगे दोस्तों बात करें इस Smart Watch की अने फीचर्स की तो यहाँ पर में जो Bluetooth Calling का भी फीचर देखने को मिल जाता है साथ यसाथ दोस्तों इसके बैटी लाइफ की बात करें तो यहाँ पर में जो 15 डिस का बैटी लाइफ देखने को मिल जाएगा Heavy uses में आपको 10 days का battery life देखने को मिल जाएगा और साथ ही साथ दोस्तों battery saver mode में आपको up to 13 days का battery life देखने को मिल जाएगा आगे दोस्तों बात करें इसके अन्य features की तो यहाँ पर हमें जो 123 sport mode देखने को मिल जाएगे साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर हमें जो AI voice resistant का भी support देखने को मिल जाएगा इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हमें जो IP68 का water resistant देखने को मिल जाता है यानि कि दोस्तों 3 meter तगा पानी में आसानी से use कर पाओगे बात करें दोस्तों इसके health features की तो यहाँ पर हमें जो SP auto mounting, heart rate mounting, sleep mounting के साथ female health care के feature दिखने को मिल जाते है बात करें दोस्तों इसके looks and design की तो यहाँ पर हमें जो army वाला look दिखने को मिल जाता है जो काफी यदा rugged smart watch होने वाला है तो no doubt दोस्तों build and design के मामले में इस smart watch में हमें काफी जादा enhancement देखने को मिल जाती है पर दोस्तों सबसे बड़ी problem मुझे जो इस smart watch के लगी वह है इस smart watch का price इस smart watch के जो price रहने वाला है दोस्तों 3499 रुपे के करीब आपको देखने को मिल जाता है बागे दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर पहरी बार है वो तो चैनल को भी सस्क्राइब कर लेना मैं मिल था आप से नेक्स्ट वीडियो